हाय फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है हमारा pisiculture यानी मत्स्य पालन। इसको हम मछली पालन भी कहते हैं। तो फ्रेंड्स, यूनिट थर्ड है हमारी एनिमल ब्रीडिंग एंड कल्चर। तो इसमें हमें स्टडी करना है एक्वाकल्चर, pisiculture, सेरीकल्चर, एपीकल्चर और लेक कल्चर। तो आज हम फर्स्ट टॉपिक को लेकर आए हैं pisiculture. तो आइए देखते हैं इस टॉपिक से रिलेटेड कुछ पॉइंट्स। हमारे देश में मनुष्य द्वारा ग्रहण किया भोजन असंतुलित माना जाता है, यानी जो हम लोग नॉर्मली भोजन खाते हैं वो असंतुलित माना जाता है। अब क्यों? इसका मुख्य कारण भोजन में प्रोटीन की कमी का होना है। अर्थात मनुष्य के लिए ऐसे भोजन की आवश्यकता होती है जिसमें प्रोटीन पर्याप्त मात्रा में हो और जो प्रोटीन की कमी को पूरा कर सके। तो हम लोग जो नॉर्मली भोजन खाते हैं फ्रेंड्स, उसमें प्रोटीन की मात्रा बहुत कम होती है, इसीलिए उसे असंतुलित भोजन कहा गया है। और हमें ऐसे भोजन की आवश्यकता होती है जो हमारे प्रोटीन की कमी को पूरा कर सके। मछली के मांस में प्रोटीन की काफ़ी मात्रा होती है, इसीलिए प्रोटीन की कमी को पूरा करने के लिए मछली का मांस महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। जो मछली हमारी होती है वो बहुत ज़्यादा प्रोटीन युक्त होती है, इसीलिए फिश को खाया जाता है ताकि हमारी बॉडी में प्रोटीन की मात्रा को पूरा किया जा सके। तो फ्रेंड्स, इसीलिए हम मछली पालन करते हैं ताकि मछली के मांस को हम खाने में यूज़ कर सकें। इसीलिए भारत सरकार मछली पालन पर विशेष ध्यान दे रही है। मछली पालन की क्रिया को हम फिश कल्चर या फिर pisiculture भी कहते हैं। तो फ्रेंड्स, आइए देखते हैं हम मछली पालन का उद्देश्य क्या है। इसका उद्देश्य अधिक पोषण क्षमता का मांस तथा अधिक से अधिक मत्स्य उत्पाद है। हमारा जो मछली पालने का मेन उद्देश्य होता है वो होता है अधिक पोषण क्षमता वाला मांस, मतलब जिसमें अधिक मात्रा में प्रोटीन हो, ऐसे मांस को हम खा सकें। इसीलिए हम फिश इसीलिए हम फिश कल्चर करते हैं, जिससे मांस के साथ साथ इससे मिलने वाली बायो प्रोडक्ट्स की भी प्राप्ति की जा सके। तो फ्रेंड्स, अब देखने वाले हैं हम मछली पालन का उद्देश्य क्या है। इसका उद्देश्य अधिक पोषण क्षमता का मांस तथा अधिक से अधिक मत्स्य उत्पाद है, जिससे मांस के साथ साथ इससे मिलने।